Assalamu Alaikum Oni everyone, मैं हूँ Redshma, मैं Welcome करती हूँ आपका Thermos Kitchen में friends, आज हम बनाएंगे मुर्गी के पंजो की रेशिपी, मैं आपके साथ शेर कर रही हैं friends मुर्गी के पंजो को साब कैसे करते हैं, और इसे हम बनाएंगे कैसे, तो friends यह सबसे सस्ती और आसाथन Sc Beijing है। इसे ज़रूर अगर पसंद आये तो प्लीज लाइक शेर और आपके अपने चैनल तम्मोस किचन को सब्सक्राइब जरूर करिए हमने लिए हैं एक किलो मुर्गी के पाए यहने के मुर्गी के पंजे लिए हैं एक किलो आसानी से निकल जाते हैं इसकी स्कीन और यह देखिए एकदम से आसानी से निकलता है फ्रेंड्स यह एक और एक तरीका है इसे आप भून कर भी निकाल सकते हो हलका सा भून लीजिए भून कर भे आसानी से निकल टाए फ्रेंट्स लेकिन गैस थोड़ा सा ज़ादा लगता है उसे भूनने के लिए इसलिए हम गरम पानी में डाल कर बड़े आसानी से और कम गैस में इसे बना सकते हैं फ्रेंट्स गैस भी नहीं वेस्ट होगा हमारा ये देखे बहुत ही आसान इसे हमने इसकी स्कीन उतार दिये हैं यह देखिए माशालला आप पंजों को गरम पाने में डालेंगे तो ज्यादा वक्त नहीं रखना है स्रिफ दो मिनट के लिए इसे अल्टी पल्टी करकर डुबो दीजिए गरम पानी में और निकाल कर इसकी स्कीन खीच लीजिए गा और इसके नाखुन भी बड़े आसानी से कट हो जाते हैं माशालला देखिए हमारा एक पंजा इस तरह से हमने क्लीन कर दिये हैं सारे पंजा हम इसी तरह से क्लीन करेंगे अब लेंगे कड़ाई कड़ाई में डालेंगे चमच तेल और चार छोटी साइस की प्याज हमने इस तरह से पैस को फ्राय कर लीजे और निकाल लीजिएगा और इसमें हम जादा तेल नहीं डालेंगे जो तेल बचा है उसी में हम यह पंजा आड कर देंगे और लोटू मीडियम फ्लेम पे चमच चलाते वह इसे हम भूनेंगे इस तरह से अब इसमें हम दालेंगे दो बड़ रिखा लूए थोड़ा सा तोड़कर डाल दिजे बड़ी इलाइची को थोड़ा आप खोल दीजे और फिर डाल दीजे इससे अच्छा फ्लेवर आएगा और श्मच लेज बनेंगे यह पंजे पंजो की स्मेल भी नहीं आएगी इस तरह से अगर आप बनाओगे तो अब इ तो आप flame को low रग दीजे, फिर इसमें healthy powder डाल दीजे, half teaspoon से थोड़ी सी जादी, फिरी से हम mix कर लेंगे, healthy powder डाल कर हम अच्छे तरीके से इसे चम्मत चलाते वे भून रहे हैं, flame को हमने low रग दिये हैं, क्योंकि अधरक लसन तले पे थोड़ा सा लग रहा था, ये देखिए, इस तरह से हमने अधरक लसन को डाल दी हैं, अब इसमें masala डालेंगे, छोट असा डालेंगे, जाइफल का तुकड़ा, इसमें खड़े masala डाल रहे हैं, छोट असा जाइफल का तुकड़ा डालेंगे, और थोड़ी सी इसमें जावीत्री और तीन long डालेंगे, और half teaspoon सफेज इतना ही डालना है, जादा नहीं, और जो fry करकर हमने प्याज रखी थी, वो भी उसी की साथ में अड़ कर दीजिए, आठ से दस लिसन की कलियां डाल दीजिएगा, और इसे हम इस तरह से पीस लेंगे, दो छोटे साइज की टमाटर डाल देंगे, रफली काट कर हम इसे भी और यहां पर हम आते हैं पंजो की तरफ, पंजो को हम आप अच्छे तरीके से भून लिये हैं, इसमें डालेंगे, वन टीस्पून लाल मिर्च का पौवडर, हाफ टीस्पून दालेंगे, इसमें कश्मीरी रेड चिली पौवडर, वन फॉर टीस्पून का पौवडर, वन अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमे अजादी कर सकते हो friends, अच्छे तरीके से हमने इसे भून लिये हैं और मिर्च दाल का तोड़ा जलने लगता है इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे आदा कब जितना हमने इसमें पानी डाल दिये हैं फिर इसे अच्छे से mix अच्छे तरीके से हमने पाने डाल कर पिसे तहीर में यहमें नियूम्हा करते हैं नियूम्हाटे लिए टाकेytyy मिर्च पाने डाल कर midst भी लागे त्क भी समय तो इसमें वापस से मैंने आदा गिलास जितना पानी डाली हूँ याने टोटल हमने एक से देड़ गिलास पानी का इस्तमाल की हैं इसमें डालेंगे चिकन मसाला कोई भी ब्रैंड का डाल सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने यहाँ पर चिकन मसाला वन टेबल स्पून आड़ कर दिये हैं और अच्छे तरीक से फिर से मिक्स कर लेंगे इसे नमक की स्टेज पर आप चेक करकर डाल सकते हो यहाँ पर मुझे नमक की ज़रुरत नहीं लग रही है मैं नमक नहीं आड़ करूंगी आप इसके उपर धक बनी है यह चिकन के पंजों की कम मसालों में और कम खर्च में बनने वाली बहुत ही टेस्फुल चिकन पंजों की रेसिपी है अगर आप चिकन पंजे बनाएंगे तो आप बढ़े के पाई भूल जाएंगे मेरे कहने पे एक बार इसी ज़रूर ट्राइ करिएगा इंशालला कल फिर मैं मिलूंगे एक नई रेसिपी के साथ अपना खयाल रखिए सेफ रही है